हेलो फ्रेंड, अभी मैं कर रही हूँ रात को खाने की तैयारी। तो आज के रात के खाने में बनने वाला है गुजराती dhokla. तो मैंने यहाँ मिक्स आटा ले लिया है, तीन कप मिक्स आटा ले लेंगे और इसमें एक कप खट्टा दही डाल देंगे, तीन कप पानी डाल देंगे, हल्दी और साथ में नमक भी डाल देंगे और अच्छे से इसको मिलाकर सात घंटे के लिए ढककर ऐसे ही इसको छोड़ देंगे, क्योंकि हमें रात को dhokla बनाना है तो सुबह हमें आटे को ऐसे भिगो देना पड़ेगा। तो बस यहाँ सभी को अच्छे से मिला दिया है और ढक देंगे। तो बस यहाँ अभी बजे है शाम के सात, तो हमारा जो dhokla बनाने का आटा है वो बन के तैयार हो चुका है। तो पहले हम इसके लिए चटनी बनाएंगे। तो चटनी बनाने के लिए हरी मिर्ची, हरा धनिया, अदरक का टुकड़ा ले लेंगे और थोड़ी सी लहसुन की कली डाल देंगे और नींबू का रस डाल देंगे, नमक डाल देंगे, गाठिया डाल देंगे दो चम्मच जितना और पानी डालकर अच्छे से क्रश कर लेंगे। तो बस यहाँ हमारी हरी चटनी तैयार हो चुकी है। तो वही मिक्सी में लहसुन डाल देंगे और हरी मिर्ची डाल देंगे, इसको भी हम थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। तो ये हम dhokla में डालने वाले हैं। तो बस यहाँ हमारा dhokla का जो बैटर पड़ा है इसमें डाल देंगे लहसुन और हरी मिर्ची। तीन चम्मच भर के चीनी डाल देंगे। अगर आपको ज़्यादा मीठा dhokla पसंद नहीं है तो आप इसमें चीनी ना डालें, यानी कि थोड़ी सी भी ऐड कर सकते हैं। हमारे घर में खट्टा मीठा dhokla सभी को पसंद आता है, तो मैंने यहाँ तीन चम्मच चीनी डालकर अच्छे से मिला दिया है। तो बस यहाँ ले लेंगे dhokla बनाने का कुकर, इसमें डाल देंगे दो गिलास पानी और गर्म होने के लिए रख देंगे। जब तक हमारा पानी गर्म होता है ना, तब तक हम यहाँ dhokla की प्लेट तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ दो प्लेट ले ली है, इसमें थोड़ा-थोड़ा तेल डालकर ऐसे फैला देंगे तेल को। तो बस यहाँ दोनों प्लेट में तेल डाल दिया है, फैला देंगे और जितना हमें dhokla बनाना है ना उतना बैटर एक पतीले में ले लेंगे। दो बार ये दो प्लेट में आने वाला जितना बैटर हो उतना बैटर एक पतीले में ले लेंगे और एक छोटी चम्मच जितना इसमें बेकिंग सोडा डाल देंगे और पानी डाल देंगे और एक ही डायरेक्शन में इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसको अच्छे से मिलाना है क्योंकि हमने जो इसमें बेकिंग सोडा डाला है ऊपर से ज़्यादा अच्छा मिक्स नहीं हुआ तो ऊपर से लाल लाल dhokla होता है, तो अच्छे से मिलाइए इसको। तो बस यहाँ मैंने सभी को अच्छे से मिला दिया है और दोनों प्लेट में आधा आधा डाल देंगे, ऊपर मिर्च पाउडर छिड़क देंगे और भाप में रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो बस यहाँ मैंने मिर्ची पाउडर को छिड़क दिया है और यहाँ हमारा पानी भी गर्म हो चुका है। दोनों प्लेट को सावधानी से अंदर रख देंगे और गैस की फ्लेम को हम यहाँ मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे पंद्रह से बीस मिनट तक पकाएंगे। जब तक हमारा dhokla बनता है ना तब तक हम यहाँ लहसुन की चटनी बना लेंगे। तो मिक्सी में डाल देंगे लहसुन और थोड़ा सा नमक डाल देंगे और धनिया पाउडर डाल देंगे और मिर्च पाउडर डाल देंगे।
और थोड़ा सा पानी डालें और भुनी हुई मूंगफली के दाने डाल देंगे और अच्छे से क्रश कर लेंगे। तो यहाँ हमारी लहसुन की चटनी बनाने के लिए हमने इसको अच्छी तरह से क्रश कर लिया है। तो बस यहाँ गैस ऑन करके कढ़ाई रख देंगे और इसमें डाल देंगे तेल। तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें हमने जो लहसुन का जो पेस्ट बनाया है वो इसमें डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे और दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे चलाकर पकाएँगे। ऐसा करने से जो लहसुन है ना वो अच्छी तरह से पक जाता है और चटनी ज़्यादा तीखी नहीं लगती है और बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी लगती है। तो बस यहाँ ऐसे चलाकर दो से तीन मिनट तक उबालेंगे और ऊपर अच्छा सा तेल भी दिखने लगा है। तो बस यहाँ हमारी चटनी बनके तैयार हो चुकी है। तो गैस को ऑफ़ कर देंगे और यहाँ हमारे dhokla भी अच्छे से पक चुके हैं। तो बस इसको सावधानी से नीचे ले आएँगे और कट करेंगे और गर्मा गर्म हरी चटनी और लहसुन की चटनी के साथ परोसेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की ये dhokla की रेसिपी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।